switching में एसटीपी आपका हो चुका है खत्म। अब switching में कुछ छोटे छोटे टॉपिक बचे जिसका मैं आपको ओवरव्यू दूंगा बस, जैसे कि etherchannel. आज हम लोग etherchannel डिस्कस करेंगे, सिर्फ और सिर्फ इसका ओवरव्यू दूंगा। ccna में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है। और उसके बाद कुछ छोटे छोटे और टॉपिक है जिसकी मैं ओवरव्यू दूंगा आपको अलग अलग वीडियो बना के। उसके बाद आपकी switching खत्म। आज डिस्कस करते हैं etherchannel. etherchannel क्या होता है, इसकी मैं प्रैक्टिकल करके नहीं दिखाऊंगा। हाँ, आपको ये बता दूंगा कि कमांड क्या है, किस तरीके से आप कॉन्फ़िगर करोगे। ज़्यादा डीप में हम लोग इसकी प्रैक्टिकल भी नहीं करेंगे, यहाँ पे एनपी में हम लोग डिस्कस करेंगे इसको डीप में, राइट। देखो, etherchannel स्टार्ट करने से पहले मेरे पास दो स्विच है, सपोज स्विच वन और स्विच टू। ओके, मैंने यहाँ पे दो लिंक लगाया है, राइट। कितने लिंक की जो बैंडविड्थ है वन जी बी पी एस की है, right. One G B P S इसकी भी और वन जी बी पी एस इसकी भी, नीचे की भी, राइट। इसकी मैक एड्रेस है ए, इसकी मैक एड्रेस है बी, राइट। अब इस दोनों स्विच के ऊपर में क्या होगी, एसटीपी चल रही होगी। एसटीपी चलेगा तो एक स्विच क्या होगा, रूट ब्रिज बनेगा। ये स्विच रूट ब्रिज बनेगा because इसकी क्या है, मैक एड्रेस लिस्ट है। ये बन गया मेरा रूट ब्रिज। जैसे ये रूट ब्रिज बनेगा, ये दोनों पोर्ट क्या इलेक्ट हो जाएगा, डीपी, डीपी, और ये बन जाएगा डीपी। और इस दोनों पोर्ट में से एक क्या बनेगा, आरपी, और एक क्या बनेगा, ब्लॉक। सपोज ये पोर्ट बन को रोल मिल गया आरपी का और ये पोर्ट हो गया क्या, ब्लॉक। ओके, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। अब गाइस ये बताओ कि दो स्विच के बीच में मैं अगर कितने भी लिंक लगाऊं उस पर एसटीपी चलेगी, एसटीपी चलेगी तो लिंक यूज कितनी होगी, एक लिंक, और बाकी के सारे जितने भी लिंक है वो क्या है, यूजलेस। इस लिंक की कभी यूज होगी क्या, नहीं। तो गाइस मैं क्या चाहता हूं कि ये जो लिंक है ये लिंक भी मेरा यूज हो, लेकिन जब एसटीपी चलेगा तो कभी जितने भी मैं इस दोनों स्विच के बीच में लिंक लगाऊं, लिंक यूज सिर्फ और सिर्फ एक ही होगा, बाकी सारे लिंक क्या रहेगा, यूजलेस रहेगा। Because STP क्या करेगा, बाकी सारे लिंक को क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा। तो मैं एसटीपी बंद कर दूं अगर मुझे ये भी लिंक यूज करना है तो, और अगर एसटीपी को मैं ब्लॉक बंद कर देता हूं, डिसेबल कर देता हूं, तो क्या हो जाएगी, यहाँ पे लूप क्रिएट हो जाएगी, राइट। एसटीपी को बंद नहीं कर सकता हूं, तो मुझे क्या चाहिए कि एसटीपी भी इस पे चल रहा हो, राइट, लूप भी ना बने टोपोलॉजी में, और मैं दोनों लिंक को यूज भी कर लूं, जितने भी लिंक लगे हैं बीच में उस सब लिंक को यूज भी कर लूं। Because देखो वन जी बी पी एस का लिंक मैं ऊपर लगाया हूँ, वन जी बी पी एस का लिंक मैं नीचे लगाया हूँ। यहाँ पे जो वन जी बी पी एस का लिंक है ये यूजलेस है। सपोज कि एक साल में अगर कभी ये लिंक डाउन ही नहीं हुआ तो राइट, फेल ही नहीं हुआ, तो यार ये लिंक का यूज कभी होगा क्या, नहीं। ये लिंक क्या हो जाएगा मेरा, यूजलेस हो जाएगा, जो कि सही नहीं है, राइट। तो मैं क्या चाहता हूँ कि ये दोनों लिंक यूज हो लेकिन बीच में लूप भी ना बने, मतलब मैं एसटीपी को भी डिसेबल नहीं करना चाहता हूं, राइट। तो उसी को इस यही जो रिक्वायरमेंट है आपको, इसको सॉल्व करने के लिए लाया गया था etherchannel को। etherchannel क्या बोलता है कि दोनों लिंक को तुम क्या कर दो, बंडल कर दो, राइट। देखो सबसे पहले आप प्रॉब्लम समझ गए होंगे कि दो स्विच के बीच में मैं कितने भी लिंक लगाया हूँ, राइट, लेकिन यूज सिर्फ और सिर्फ एक ही लिंक हो रहा होगा, बाकी सारे लिंक क्या हो रहा है मेरा अनयूज्ड है, राइट। तो बाकी वन जी बी पी एस का लिंक, जैसे ये बताओ यहाँ पे जो वन जी बी पी एस का लिंक लगाया हूँ मैं, राइट, इसके थ्रूपुट क्या होगी, थ्रूपुट क्या होगी, मतलब ये लिंक से एक जी बी का डेटा क्या जा, जा भी सकता है और एक जी बी का डेटा क्या आ भी सकता है, राइट। तो थ्रूपुट क्या हो जाएगा, two G B P S, right, G B P S. Okay, जैसे कि ये रोड है मेरे पास, राइट, एक रोड है, ये वन वे रोड देखे हो ना आप, इस रोड की अगर बैंडविड्थ है कि 10 बाइक इस पे जा भी सकती है और 10 बाइक आ भी सकती है, तो इसकी थ्रूपुट क्या हो गई, 20, राइट, because दस, 10 बाइक उस पर एक साथ में जा भी सकता है और 10 बाइक आ भी सकता है। उसी तरीके से इस लिंक की थ्रूपुट क्या हो जाएगी, दो जी बी, राइट, इस लिंक की थ्रूपुट क्या होगी, two G B P S, right. और नीचे वाले लिंक की भी वैसे ही, बट नीचे वाला लिंक यूज नहीं हो रहा है। अगर मैं लिंक यूज करूं नीचे वाला तो टोटल मुझे स्विच वन और स्विच टू के बीच में कितने थ्रूपुट मिल जाएगी, four G B P S, right, four G B P S. समझ रहे हो, फोर जी बी पी एस का थ्रूपुट मुझे मिलेगा, लेकिन मैं यूज कितना कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ टू जी बी, और दो जी बी का मैं यूज ही नहीं कर पा रहा हूँ एस टी पी के वजह से, राइट। तो देखो क्या हो रहा है, एक etherchannel क्या बोलता है, etherchannel बोलता है कि आपके पास दो स्विच है, राइट, अब इस दो स्विच के बीच में आप कितने भी लिंक लगाए हो, राइट, ए मैक एड्रेस इसकी बी, आप इसके ऊपर एस टी पी चलाओ, राइट, इसके ऊपर एस टी पी चल रहा है दोनों के ऊपर। ये आपका क्या है, डी पी, ये है आपका डी पी, ये है आपका आर पी और ये है आपका अल्टरनेट, राइट, एसटीपी चल रहा है। अब etherchannel क्या बोलता है कि इस दोनों लिंक को बंडल कर दो, राइट, बंडल, बंडल समझते हो ना, जैसे क्या बांध दो, दोनों लिंक को बांध दो, राइट, या इसके बीच में तीन लिंक लगा हुआ है, तीनों लिंक, तीनों लिंक लगा हुआ है, अगर एसटीपी चलेगा तो सिर्फ और सिर्फ क्या ये लिंक यूज होगा, ये भी लिंक क्या हो जाएगा, ब्लॉक, राइट। तो etherchannel क्या बोलता है, इसको बंडल कर दो। इसी बंडल करने को क्या बोलते हैं हम लोग, etherchannel. हमने क्या किया, तीनों को बंडल कर दिया। अब गाइस ये बताओ कि अगर मैं यहाँ पे, जैसे मेरे पास दो स्विच था, राइट, यहाँ पे मैंने एसटीपी चलाया तो ये डीपी बना, ये डीपी बना, ये आरपी बना और ये अल्टरनेट हो गया। तो मतलब इसका लॉजिकल टोपोलॉजी क्या था, लॉजिकल टोपोलॉजी कुछ इस तरीके से था, राइट, because ये लिंक, तो ये जो लॉजिकल टॉपिक है वही लूप में नहीं है, राइट, वो लूप में सर्कुलर में नहीं है, तभी तो इसके अंदर लूप नहीं बन रही थी, राइट। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसको बंडल कर दूं तो इसकी लॉजिकल टोपोलॉजी क्या होगी, अगर सारे लिंक, अगर सारे लिंक वन जी बी पी एस का है, right, one G B P S, one G B P S और वन जी बी पी एस, मतलब थ्री जी बी पी एस का, थ्री जी बी पी एस का एक लिंक है दो स्विच के बीच में, राइट। दो स्विच के बीच में कितने जी बी पी एस का, थ्री जी बी पी एस का एक ही लिंक है, राइट। अगर इसको मैं बंडल कर दूं तो यहाँ पे थ्रूपुट क्या हो जाएगा, six G B P S, six G B P S, right.
सिक्स जी बी पी एस की। ओके, तो गाइज यहाँ पे लूप आप बोलोगे कि यहाँ पे अगर मैंने इसको बंडल कर दिया तो फिजिकली तो यहाँ पे तीन लिंक है, तो यहाँ पे लूप क्यों नहीं बन सकता है? एसटीपी ब्लॉक कर रहा था, लूप को रोक रहा था, क्योंकि उन्होंने पोर्ट को ब्लॉक कर दिया। आपने तीनों पोर्ट को क्या कर दिया, फिर से बंडल कर दिया, तो फिर से तो लूप क्रिएट हो सकती है। यहाँ से कोई इंफॉर्मेशन जाएगी और इसी पोर्ट से फिर से क्या हो जाएगी, वापस आ जाएगी, तो ये लूप होगा। या यहाँ से जाएगी और इस नीचे वाले से आ जाएगी, बिकॉज आपने बंडल कर दिया है। तो लेकिन ऐसा नहीं होता है। etherchannel क्या बोलता है, देखो etherchannel का क्या है कहना कि दो स्विच है आपके पास, जैसे दो स्विच के बीच में जितने भी लिंक लगे हुए हैं उस लिंक को आप बंडल करो, इसको इसको आप बोलते हो etherchannel. और जो लिंक को आप बंडल किए हो, राइट, ये तीनों लिंक बंडल होके जो एक लिंक बनेगा उसको हम लोग बोलते हैं port channel. Port channel, तीनों लिंक को जो बंडल करके एक पोर्ट बनाया उसको हम लोग क्या बोलते हैं, port channel. अब etherchannel क्या बोलते हैं कि जिस पोर्ट पे ट्रैफिक रिसीव होगा, जिस पोर्ट पे ट्रैफिक रिसीव होगा, स्विच वन और स्विच टू, जिस पोर्ट पे ट्रैफिक मैं रिसीव करूंगा वो पोर्ट जिस etherchannel का मेंबर होगा उस etherchannel के जितने भी पोर्ट और मेंबर होगा उस पोर्ट से मैं कभी भी ट्रैफिक को आउट नहीं करूंगा। क्या कहने का मतलब कि अगर कोई ट्रैफिक आया इस पे, राइट, यहाँ पे रिसीव किया इस इंटरफेस पे, अब ये पोर्ट और ये पोर्ट उसी etherchannel का मेंबर है, राइट, तो इस पोर्ट से और इस पोर्ट से कभी भी वो ट्रैफिक को आउट नहीं करेगा, राइट, इस पोर्ट से और इस पोर्ट से कभी भी ट्रैफिक को क्या करेगा, आउट नहीं करेगा। और इस तरीके से क्या होगा, लूप भी नहीं बनेगा, लूप भी प्रिवेंट हो जाएगा, राइट, और तीनों लिंक को भी मैं यूज कर लूंगा। इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, etherchannel. समझे आप etherchannel क्या हुआ, कहने का मतलब कि बंडल कर दो, राइट, जितने भी लिंक है मैक्सिमम आप एट लिंक को क्या कर सकते हो, बंडल कर सकते हो। अगर दो स्विच के बीच में एट लिंक लगा हुआ है उस एट लिंक को आप बंडल कर सकते हो। आप सोचोगे कितने भी सारे लिंक लगा हुआ है मैं सबको बंडल कर दूंगा, तो वैसे नहीं होगा। अगर सिक्सटीन लिंक है आपको और दोनों सबको बंडल करना है तो आपको दो पार्ट में करना होगा, eight port plus eight port, right. Maximum आप एट पोर्ट को क्या कर सकते हो, बंडल कर सकते हो। बंडल मतलब भाई देखते हो सौ का नोट है, सारे नोट को क्या करते हो आप एक रबड़ के साथ बंडल कर देते हो। वैसे ही लिंक को क्या कर रहे हैं हम, बंडल कर रहे हैं, किसके हेल्प से, etherchannel के हेल्प से। अब etherchannel दो टाइप के होते हैं, right, types of etherchannel दो टाइप के होते हैं। एक होता है आपका स्टैटिक, स्टैटिक और दूसरा होता है आपका डायनामिक, राइट। स्टैटिक और डायनामिक। स्टैटिक तो आप कॉन्फ़िगर करोगे, अब जब डायनामिक होगा तो यहाँ पे कोई ना कोई प्रोटोकॉल चल रही होगी, राइट। तो यहाँ पे दो प्रोटोकॉल होती है, एक होती है आपकी pagp, pagp और एक होती है LACP, pagp और LACP। ये दोनों हम लोग CCNP में डिस्कस करेंगे। ये दोनों प्रोटोकॉल है जो कि डायनामिकली etherchannel हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं, राइट, स्विच के ऊपर। ये चीज आप CCNP के अंदर देखोगे। मैं आपको सिर्फ अभी etherchannel की क्या किया हूँ, ओवरव्यू दिया हूँ। होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि etherchannel क्या होता है। अगर आपसे बस इतना जानना है आपको ccna में, अगर आपसे इंटरव्यू में कभी पूछे what is etherchannel, what do you mean by etherchannel, तो आप उसको एक्सप्लेन कर सको कि etherchannel है क्या। etherchannel क्या है? Etherchannel is a technology which is used to bundle the link between two switch, routers and servers, right. सबके बीच में, राउटर के बीच में भी राउटर, कुछ राउटर होते हैं जो etherchannel को सपोर्ट नहीं करते हैं, कुछ राउटर हैं जो etherchannel को सपोर्ट करते हैं। तो आप राउटर के बीच में भी क्या कर सकते हैं, etherchannel यूज कर सकते हैं। किस लिए? बंडल करने के लिए, बस, और कोई काम नहीं है etherchannel का। ऐसे ऐसे एक दो टॉपिक और है switching में, वो हम लोग डिस्कस करेंगे, फिर आपका switching खत्म, राइट। एक भाई पूछ रहे थे मुझसे कि मुझे डे बाय डे वीडियो नहीं मिल रहा है। ये वीडियो आपका DAY-38 है, राइट, डे, DAY-38 है। मैं आपको DAY-37 तक का वीडियो इससे पहले अपलोड किया हूं। आपको डे बाय डे नहीं मिल रहा है, आपको कुछ नहीं करना है, चैनल में जाना है PM networking, उसके बाद आपको प्लेलिस्ट में जाना है, राइट, प्लेलिस्ट, और प्लेलिस्ट के अंदर आपको एक मिलेगा ccna routing and switching का playlist, right, ccna routing and switching का प्लेलिस्ट। इस प्लेलिस्ट के अंदर में आपको डे बाय डे लेक्चर मिलेगा, राइट। डे 1 से लेके आज का वीडियो जब अपलोड कर दूंगा तो DAY-38 तक का वीडियो आपको इस प्लेलिस्ट के अंदर में मिलेगा। और इसी प्लेलिस्ट के अंदर में आपको कंप्लीट ccna की कोर्स मिलेगी। अब बात आती है कि इसकी प्रैक्टिकल, जैसे मैंने EIGRP करवाया तो EIGRP की प्रैक्टिकल वीडियो कहाँ है, राइट। तो फिर आप प्लेलिस्ट में आपको एक मिलेगा प्रैक्टिकल के नाम से, राइट, ccna प्रैक्टिकल का प्लेलिस्ट। उस प्लेलिस्ट के अंदर में आपको डे बाय डे प्रैक्टिकल मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे डे 17 में सपोज कर लो कि मैं पढ़ाया हूँ EIGRP, तो आपको प्रैक्टिकल में मिलेगा कि डे 17 प्रैक्टिकल EIGRP, राइट। इस तरीके से आप स्टडी करोगे। होप आपको यहाँ पे वीडियो फाइंड करने में डे बाय डे प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर फिर भी आपको ना मिले तो एक बार और पूछ लेना, या फिर कुछ डॉट रह जाए तो वो भी पूछ लेना। आपको etherchannel का मैं सिर्फ और सिर्फ अभी क्या दिया हूँ, एक ओवरव्यू दिया हूँ, राइट। CCNP में हम लोग डिस्कस करेंगे ये दोनों प्रोटोकॉल और etherchannel को और डीप में, और कुछ छोटे-छोटे टॉपिक है switching में जिसको मैं डिस्कस करूंगा, उसके बाद आपकी switching खत्म हो जाएगी, राइट। राउटिंग एंड switching खत्म, उसके बाद कुछ टॉपिक है जिसको हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद आपकी ccna ओवर, फिर हम लोग स्टार्ट करेंगे CCNP।
ठीक है गाइस, बाय बाय, आज के लिए इतना ही रहेगा। आपको अभी मैं इसका प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन के, इसी वीडियो में मैं ऐड कर दूंगा उसको, राइट। प्रैक्टिकल वीडियो बना लेता हूँ और उसको इसी वीडियो में मैं ऐड कर देता हूँ। ठीक है guys, bye bye.
मैं packet Tracer open करके रखा हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं दो स्विच लिया हूँ, दोनों स्विच को मैं दो लिंक के थ्रू कनेक्ट किया हूँ, राइट। अब देखो इसके ऊपर एसटीपी चल रही है अभी, तो जिसके वजह से क्या है, एक पोर्ट आपका क्या है, ब्लॉक है, राइट। एक लिंक आपका यूज नहीं हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक ही लिंक यूज हो रहा है। तो हम लोग देखेंगे इसमें कि हम लोग किस तरीके से दोनों को बंडल करके दोनों लिंक को यूज करेंगे, राइट। अगर आप देखोगे कि इस पोर्ट की आईडी क्या है, जो लिंक है आपकी पोर्ट आईडी क्या है, तो प्रेफरेंस में जाओगे और यहाँ पे क्लिक करोगे, राइट। देखो फास्ट इथरनेट जीरो स्लैश वन और जीरो स्लैश टू का मैं यूज कर रहा हूँ, राइट। मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, डिसेबल कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर पोर्ट दिखे, राइट। देखो तो फास्ट इथरनेट जीरो स्लैश वन और जीरो स्लैश टू, राइट, दो लिंक है जिसमें से एक लिंक मेरा यूज हो रहा है सारे डेटा को फॉरवर्ड करने के लिए और एक लिंक क्या है मेरा ब्लॉक है। ब्लॉक क्यों है? बिकॉज इसके ऊपर क्या चल रही है, एसटीपी। मैं क्या करूंगा, आप यहाँ पे etherchannel के हेल्प से दोनों लिंक को बंडल करूंगा, राइट। तो उसके लिए मैं सबसे पहले इस स्विच का एक्सेस लूंगा और देखो आप किस तरीके से कॉन्फ़िगर करते हैं हम लोग, राइट। इस स्विच का मैं लिया एक्सेस, कमांड चलाऊंगा एनेबल और यहाँ पे कमांड चलाओ show C D P neighbour, show C D P neighbour, तो आपको दिख जाएगा कि इसका नेबर कौन है, राइट। कौन है neighbour, switch fast ethernet zero slash one पे है एक स्विच और एक स्विच क्या है फास्ट इथरनेट जीरो स्लैश टू पे, मतलब सेम स्विच है जो कि दो लिंक से कनेक्ट है, राइट, इसके नेबर, राइट। अभी मैं क्या चाहता हूं कि इसको बंडल करना दोनों लिंक को, किस तरीके से हम लोग बंडल करेंगे, कॉन्फ़िगर टर्म, टर्मिनल में जाएंगे, यहाँ पे कमांड चलाएंगे interface range fast ethernet zero slash one से hyphen fast ethernet zero slash two तक, राइट। दो लिंक है जिसको मैं क्या करना चाहता हूँ, बंडल करना चाहता हूँ, या फिर अगर मेरे पास यहाँ पे चार लिंक रहता तो जीरो स्लैश वन से मैं कहाँ तक जाता, फोर तक, फोर तक, राइट। अभी मेरे पास टू है तो टू, और सिंपली मैं क्या करूंगा, एंटर, राइट। उसके बाद नेक्स्ट कमांड जो यहाँ पे चलेगी वो रहेगी आपके पास channel, channel group, channel group, channel group और उसके बाद ग्रुप का नंबर, राइट। एक ग्रुप का नंबर देना होगा आपको। देखो क्वेश्चन मार्क लगाओगे आप यहाँ पे तो वन से सिक्स तक आप कोई भी नंबर ले सकते हो। चैनल नंबर मैंने ले लिया वन, उसके बाद मोड, मोड, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं अभी Static etherchannel कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, राइट। तो ये कमांड है Static etherchannel कॉन्फ़िगर करने के लिए। आप सिंपली इसके बाद क्या करोगे, एंटर दबाओगे, राइट। जैसे ही आप एंटर दबाओगे आप देखो टोपोलॉजी, ये दोनों लिंक आपको क्या था पहले ग्रीन, अभी आपको ऑरेंज दिख रहा है। वाई? बिकॉज ये दोनों लिंक क्या हो चुका है, बंडल हो चुका है, राइट। बट अभी इस साइड से बंडल नहीं किए हो आप, इधर इथर चैनल नहीं चलाए हो, राइट। इसीलिए अभी आपके दोनों पोर्ट क्या है, डाउन दिखा रहा है। तो हम लोग सिंपली इस स्विच पे भी जाते हैं और यहाँ भी सेम कमांड रन करते हैं। Enable configure terminal interface range fast ethernet zero slash one hyphen fast ethernet zero slash two तक, राइट। उसके बाद channel, channel group, channel group का number, mode on, enter, right. अब क्या हो चुका है, इथर चैनल दोनों साइड से कॉन्फ़िगर हो चुका है। दोनों साइड से आप क्या किए हो, पोर्ट को बंडल कर चुके हो, राइट। देखो अब आपके सारे पोर्ट क्या दिख रहा है गाइस, अप दिख रहा है, राइट। सारे पोर्ट आपको क्या दिख रहा है, अप। पहले एसटीपी की वजह से एक पोर्ट क्या था, एक लिंक क्या था, डाउन था, राइट। ये पोर्ट आपका पहले क्या था, डाउन था एसटीपी की वजह से, बट इथर चैनल के हेल्प से आप क्या किए हो, इसको बंडल कर दिए हो। किस तरीके से बंडल करते हैं देख लिया आप, क्या कमांड है। अब यहाँ पे आप एक कमांड चलाओ कि शो, शो etherchannel समरी, ये कमांड चलाओगे देखो ग्रुप, ग्रुप कौन सा है, ग्रुप का नंबर वन, वन मैंने लिया था, राइट। उसके बाद पोर्ट्स, इसके अंदर कौन कौन से पोर्ट्स है, तो फास्ट इथरनेट जीरो स्लैश वन और fast ethernet zero slash two, right. अगर यहाँ पे तीसरा भी लिंक होता और उसको भी मैं ऐड करता तो यहाँ पे तीन लिंक दिखता, राइट। सपोज यहाँ पे एक मैं और लिंक लगा लेता हूँ, स्विच थ्री, स्विच फोर और स्विच फाइव के बीच में, राइट। अभी देखो इसमें से एक पोर्ट तो ब्लॉक रहेगा एसटीपी की वजह से। मैं चाहता हूँ ये तीनों लिंक को क्या करूँ, मैं कंबाइन कर दूँ, बंडल कर दूँ। तो इस स्विच के ऊपर जाऊंगा, फिर से यहाँ पे क्या कमांड चलाऊंगा, interface range fast ethernet zero slash one hyphen fast ethernet zero slash two था पहले, थ्री तक। अब तीन लिंक को मैं कर रहा हूँ, तीन, एंटर। और यहाँ पे channel group one mode on, okay, exit. अब कमांड चलाओ शो etherchannel समरी। अब देखो इसके अंदर में कितने पोर्ट आ चुके हैं, zero slash one, zero slash two, zero slash three, right. मतलब तीनों पोर्ट क्या हो चुके हैं, अभी बंडल हो चुके हैं। अब देखो ये फिर से क्या हो रहा है, आपको ऑरेंज दिख रहा है, राइट। आप इसको थोड़ा सा वेट करो तो तीनों आपको क्या दिख जाएगा, ग्रीन, राइट। तीनों पोर्ट क्या हो चुका है, अप आ चुका है। अब यहाँ पे एसटीपी भी चल रहा है, लूप भी नहीं बनेगा और तीनों लिंक को यूज भी हम कर रहे हैं। अगर स्विच फोर पे मेरा कुछ यूजर बैठा हुआ है और स्विच फाइव पे कुछ यूजर बैठा हुआ है, दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होगी तो ये सारे लिंक यूज होगा। मतलब यहाँ पे हम लोग लोड बैलेंसिंग भी अचीव कर लेते हैं, राइट। तो ये था गाइस आप किस तरीके से लिंक को बंडल करते हो etherchannel के हेल्प से। होप कि आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे पोर्ट सिक्योरिटी, राइट। छोटे छोटे वीडियो बना के मैं आपको टॉपिक बाय टॉपिक, छोटा छोटा टॉपिक है जिसको कवर कर देता हूँ, राइट। आज के लिए इतना ही रहेगा, बाय बाय।